ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है तुम लोगों के टर्म टू प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग जितने भी डायग्राम हैं तुम्हारे Science चैप्टर में वो सब के सब हम लोग कंप्लीट कर रहे होंगे। तो अगर तुम लोगों ने ये वाला वीडियो देख लिया तो तुम लोगों के सारे के सारे डायग्राम वाले क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग how do organism reproduce के जितने भी इंपॉर्टेंट डायग्राम हैं वो हम लोग देख लेते हैं। ऐसे ऐसे करके हम लोग सारे चैप्टर जितने भी Science में चैप्टर्स आ रहे हैं उन सबके इंपॉर्टेंट डायग्राम हम लोग देख लेंगे। सो, यहाँ पे दोनों डायग्राम दिए गए हैं बाइनरी फिजन की। तो फर्स्ट डायग्राम में बाइनरी फिजन हो रहा है अमीबा में। तो अमीबा में जो है बाइनरी फिजन होके दो डॉटर सेल्स मिल रहे हैं। तो ये जो सेल्स हैं इनको हम लोग डॉटर सेल्स बोलते हैं। सेकंड यहाँ पे बाइनरी फिजन हो रहा है लीशमानिया में। तो लीशमानिया पे आपको एक बात याद रखनी है कि इनकी जो प्लेन ऑफ सिमेट्री होती है, ठीक है, वो डिवाइड करते हैं एग्जैक्ट बीच से। तो हम लोग बोलते हैं कि लीशमानिया में प्लेन ऑफ सिमेट्री होती है, बट अमीबा में ऐसा कुछ नहीं होता, वो कहीं से भी डिवाइड कर सकते हैं। और सबसे पहले जब डिवीज़न होता है तो इलोंगेशन ऑफ सेल्स होते हैं। तो फर्स्ट स्टेप डिवीज़न के लिए सबसे पहले इलोंगेशन ऑफ सेल्स होंगे या फिर इलोंगेशन ऑफ न्यूक्लियस भी आप बोल सकते हैं। तो सबसे पहले इलोंगेशन ऑफ न्यूक्लियस होता है, फिर बाकी का डिवीज़न शुरू होता है। तो ये दोनों डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। अमीबा वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लीशमानिया का कम चांसेस है कि वो आ सकते हैं एग्जाम में, तो अमीबा वाला आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पे मल्टीपल फिजन का एग्जाम्पल जो कि प्लाज्मोडियम में होता है। यहाँ पे एक ऑर्गेनिज्म डिवाइड होके बहुत सारे ऑर्गेनिज्म में टूट जाता है, मतलब डिवाइड हो जाता है। तो ये मल्टीपल फिजन का एग्जाम्पल है, प्लाज्मोडियम आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट डायग्राम है प्लेनेरिया का। यहाँ पे रीजनरेशन हो रहा है, यहाँ पे प्लेनेरिया कट जा रहा है और वो अलग-अलग हर एक पार्ट से न्यू प्लेनेरिया बन जा रहा है। तो यहाँ पे रीजनरेशन हो रहा है। याद रखना जो रीजनरेशन है ये एक्सीडेंटल प्रोसेस होता है। नेक्स्ट डायग्राम है बडिंग। यहाँ पे बडिंग हो रही है हाइड्रा में। तो यहाँ पे आप छोटा सा देख रहे हो, इसको हम लोग बड बोलते हैं। और ये है टेंटिकल्स। सो ये बड आगे चल के डी अटैच हो जाता है। तो बडिंग दो टाइप के होते हैं। यहाँ पे हाइड्रा जो है, हाइड्रा के केस में ये जो बड है डी अटैच हो जाता है, पर ईस्ट के केस में वो अटैच ही रहता है पेरेंट सेल से। तो ईस्ट भी आप याद कर तो ईस्ट भी आप बडिंग का एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा। तो बडिंग हाइड्रा में भी होता है और ईस्ट में भी होता है। अब हम लोग अपने नेक्स्ट डायग्राम पे मूव करते हैं। नेक्स्ट डायग्राम है लीफ ऑफ ब्रायोफिलम। तो ये ब्रायोफिलम एग्जाम्पल है नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का। यहाँ पे प्रोपोगेशन हो रहा है लीफ से। लीव्स के मार्जिन पे छोटे छोटे बड फॉर्म होते हैं जिनको हम लोग बड ही बोलते हैं। फिर जब ये थोड़े से मैच्योर हो जाते हैं तो ये टूट के नीचे गिर जाते हैं। जैसे ही वो सॉइल के कांटेक्ट में आते हैं वहाँ पे नया ब्रायोफिलम का प्लांट उग जाता है। तो ब्रायोफिलम जो है ये वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का एग्जाम्पल है नेचुरल, और यहाँ पे वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है लीफ से।
नेक्स्ट डायग्राम है राइजोपस का। तो यहाँ पे स्पोर फॉर्मेशन हो रहा है। तो राइजोपस जो है स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू रिप्रोडक्शन करता है। तो यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे स्पोर्स हैं, हवा के साथ ये सारे के सारे स्पोर्स जो हैं डिस्पर्स हो जाते हैं और फिर जहाँ जहाँ पे स्पोर्स गिरते हैं वहाँ से एक नया प्लांट जो है उग जाता है। मेरा मतलब एक नया ऑर्गेनिज्म उग जाता है। और ये जो सर्कुलर पार्ट है इसको हम लोग फ्रूटी बॉडीज़ बोलते हैं। तो फ्रूटी बॉडीज़ ही आगे चल के स्पोर्स बनती हैं। सो ये most important diagram है इस चैप्टर का। तो यह लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन ऑफ फ्लावर। तो सबसे पहले हम लोग फीमेल पार्ट की बात करते हैं, जिसको हम लोग पिस्टल बुलाते हैं या फिर इसी को हम लोग कार्पेल भी बोलते हैं। तो वो बना रहता है स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी से। स्टिग्मा, ये जो पार्ट दिख रहा है आपको, इसको हम लोग स्टिग्मा बोलते हैं। यहीं पे जो है पोलन ग्रेन आके लैंड करते हैं और यहीं पे पोलन ग्रेन जर्मिनेशन होता है। तो स्टिग्मा जो है पोलन ग्रेन को रिसीव करता है और यहाँ पे ही पोलन ग्रेन जो है वो जर्मिनेट करते हैं। सेकंड पार्ट है ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, इसको हम लोग स्टाइल बोलते हैं। तो स्टाइल जो है एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, वो स्टिग्मा और ओवरी को कनेक्ट करने का काम करता है और यहीं से पोलन ग्रेन जो है पास आउट होते हैं, मतलब यहीं से पोलन ग्रेन नीचे जाते हैं। थर्ड, ये जो डायग्राम है ये है ओवरी। यहाँ पे फीमेल गैमेट फॉर्म होती है और फीमेल गैमेट क्या होती है, ओव्यूल। तो यहाँ पे ही ओव्यूल बनता है, यानी फीमेल गैमेट बनता है। तो ये तीनों पार्ट हो गए, तीनों पार्ट के फंक्शंस भी आपको याद करने हैं जो कि मैंने बता दिए हैं। अब हम लोग मेल पार्ट को देख लेते हैं। तो जो फ्लावर का मेल पार्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं स्टेमन। स्टेमन दो चीज़ों से मिलके बना रहता है, पहला हो गया एंथर और दूसरा हो गया फिलामेंट। तो ये जो देख रहे हैं आप, इसी को हम लोग एंथर बोलते हैं। एंथर के अंदर ही पोलन ग्रेन बनते हैं और पोलन ग्रेन मेल गैमेट होते हैं प्लांट के। फिलामेंट, ये जो आपको ये फिलामेंट ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसी को हम लोग फिलामेंट बोलते हैं। तो बस ये बस हेल्प करते हैं, अटैच करके रखते हैं एंथर को फ्लावर से। ये जो कलर पार्ट है इसको हम लोग पेटल बोलते हैं। पेटल मतलब पंखुड़ियाँ। पेटल्स का काम है इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करना पॉलिनेशन के लिए, तो ये इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करती हैं, इसलिए तो ये कलरफुल होती हैं। बात करते हैं सेपल्स, तो ये आपको जो ग्रीन कलर के दिख रहे हैं, वैसे यहाँ पे ग्रीन नहीं येलो दिख रहे हैं, तो ये जो ग्रीन कलर के स्ट्रक्चर होते हैं उनको हम लोग सेपल बोलते हैं और ये फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। नेक्स्ट डायग्राम है germination of pollen grain on stigma. तो यहाँ पे आप ये देख रहे हैं, ये है पोलन ग्रेन, ये स्टिग्मा पे जो है जर्मिनेट कर रहा है। तो पोलन ग्रेन जब जर्मिनेट करता है तो उससे दो चीज़ें निकलती हैं, पहला हो गया पोलन ट्यूब, तो ये जो आपको लंबी सी ट्यूब दिख रही है इसी को हम लोग पोलन ट्यूब बोलते हैं। और दो मेल जर्म सेल्स निकलते हैं, वैसे यहाँ पे ड्राइंग में एक ही दिखाया गया है बट एक्चुअली में दो मेल जर्म सेल्स निकलते हैं। तो यहाँ पे मेल जर्म्स हो गए, ये हो गया ओवरी और यहाँ पे हो गई फीमेल गैमेट।
तो यहाँ पे हो गई फीमेल जर्म सेल्स, ये बीच वाला सेल्स होता है उसको हम लोग फीमेल जर्म सेल्स बोलते हैं, या फिर इसी को हम लोग एग सेल भी बोलते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट डायग्राम पे मूव करते हैं। नेक्स्ट डायग्राम है सीड्स का। तो ये डाइकॉट सीड है। तो डाइकॉट सीड में दो कॉटिलेडॉन्स रहते हैं। सो कॉटिलेडॉन्स क्या काम करते हैं? फूड को स्टोर करने का काम करते हैं। ये जो ऊपर वाली चीज़ है इसको हम लोग प्यूम्यूल्स बोलते हैं, यही आगे चल के शूट सिस्टम फॉर्म करेगा। और जो नीचे वाली चीज़ है उसको हम लोग बोलते हैं रेडिकल, ये आगे चल के रूट सिस्टम फॉर्म करते हैं। नेक्स्ट डायग्राम है ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डायग्राम है। तो इसे हम लोग टेस्टिस कहते हैं। यहाँ पे ही मेल गैमेट जो है प्रोड्यूस होता है। और मेल गैमेट क्या है? स्पर्म। स्पर्म को ही हम लोग मेल गैमेट बोलते हैं। और ये स्ट्रक्चर है, इसको हम लोग स्कॉटम कहते हैं। स्कॉटम के अंदर ही टेस्टिस रहता है क्योंकि स्कॉटम बॉडी के बाहर रहता है। और मेल गैमेट बनाने के लिए हम लोग को two to three degree temperature lower चाहिए बॉडी टेम्परेचर से, इसीलिए टेस्टिस स्क्रॉटम के अंदर रहता है। ये जो पाइप लाइक स्ट्रक्चर है इसको हम लोग बोलते हैं वास डिफरेंस। ये स्पर्म के ट्रांसपोर्ट में मदद करता है। ये हो गया प्रोस्टेट ग्लैंड और यहाँ पे हो गया सेमिनल वेसिकल। तो ये है प्रोस्टेट ग्लैंड और ये है सेमिनल वेसिकल। ध्यान से याद कर लेना कौन सा प्रोस्टेट ग्लैंड है और कौन सा सेमिनल वेसिकल है। ये तीसरा वाला आपके बुक में लेबलिंग नहीं दी गई है, बट इसको हम लोग काउपर्स ग्लैंड बोलते हैं या फिर बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। तो ये सारे ग्लैंड्स क्या करते हैं, एक फ्लूइड सिक्रीट करते हैं जिससे स्पर्म का ट्रांसपोर्ट ईजी हो जाता है और स्पर्म को नरिशमेंट मिलती है। तो ये नरिशमेंट का काम करते हैं। इस पाइप लाइक स्ट्रक्चर को हम लोग यूरेथ्रा बोलते हैं और यूरेथ्रा एक कवरिंग से ढका रहता है जिसको हम लोग पेनिस बोलते हैं। तो ये हो गया यूरेथ्रा और ये हो गया पेनिस। तो ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर से याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट डायग्राम है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वीवीआई है। तो यहाँ पे ओवरी, दो ओवरीज होती हैं और दोनों की दोनों एब्डोमेन में लोकेटेड रहती हैं। एब्डोमेन मतलब पेट वाले एरिया को हम लोग एब्डोमेन बोलते हैं। तो ओवरीज क्या करती हैं, ओवरीज फीमेल गैमेट को बनाती हैं और फीमेल गैमेट क्या है, ओवा है। और ये है फेलोपियन ट्यूब, इसी को हम लोग ओविडक्ट भी बोलते हैं। तो ओविडक्ट और फेलोपियन ट्यूब क्या करता है, एग को रिसीव करता है। देखो फीमेल गैमेट को हम लोग एग भी बोल सकते हैं, ओवा भी बोल सकते हैं। तो फेलोपियन ट्यूब का काम रहता है एग को रिसीव करना और फेलोपियन ट्यूब के ही अंदर फर्टिलाइजेशन होता है। इसको हम लोग यूट्रस बोलते हैं। यहीं पे जो बेबी का डेवलपमेंट होता है, तो बेबी जो है नाइन मंथ यहीं पे रहता है और यहीं पे पूरे बेबी का डेवलपमेंट होता है। इस गेट लाइक स्ट्रक्चर को हम लोग सर्विक्स बोलते हैं और ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, इसको हम लोग वेजाइना बोलते हैं। तो ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, इसको ज़रूर से याद कर लेना, इसके ज़्यादा चांसेस हैं आने के। तो हम लोगों ने हाउ टू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस के सारे डायग्राम देख लिए। अब हम लोग हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन के डायग्राम्स देखते हैं।
सो, ये वाला डायग्राम हम लोगों को वेरिएशन बता रहा है। जैसे कि शुरू में एक ऑर्गेनिज्म, इसका बस ये वाला पार्ट जो है रेड कलर हो गया, फिर ग्रीन वाला पार्ट यहाँ इस ऑर्गेनिज्म का रेड कलर हो गया, मतलब ग्रीन कलर हो गया, फिर थोड़े और चेंजेस आए, तो कैसे छोटे छोटे चेंजेस आगे चल के बहुत बड़ा चेंज क्रिएट कर लेते हैं। तो ये हम लोगों को वेरिएशन बता रहा है। वैसे ये डायग्राम इंपॉर्टेंट नहीं है, बट बुक में है तो इसलिए हम लोग इसको भी कर लेते हैं। तो बस इस डायग्राम में हम लोगों को वेरिएशन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे हम लोगों को बताया जा रहा है कि दो टाइप के एयर लोब होते हैं। पहला हो गया फ्री एयर लोब, देखो यहाँ पे ये अटैच नहीं रहते हैं, तो पहला हो गया फ्री एयर लोब और दूसरा हो गया अटैच एयर लोब। तो किसी किसी के यहाँ पे अटैच रहते हैं। इस वाले डायग्राम में मोनोहाइब्रिड क्रॉस दिखाया जा रहा है। तो जब होमोजाइगस प्लांट यानी प्योर प्लांट जब क्रॉस होते हैं, एक टॉल प्लांट हो गया और एक डॉर्फ प्लांट हो गया, तो जब इसको क्रॉस किया गया तो हम लोगों को सारे के सारे टॉल प्लांट मिले। इसको हम लोग एफ वन जनरेशन बोलते हैं। जब पेरेंट्स को हम लोग क्रॉस करते हैं तो जो जनरेशन मिलती है उसको हम लोग एफ वन जनरेशन बोलते हैं। तो इसमें सब के सब टॉल हैं। अब जब इन्हीं एफ वन जनरेशन को सेल्फ क्रॉसिंग की गई तो हम लोगों को 75% टॉल मिले और 25% जो है वो डॉर्फ मिला, मतलब शॉर्ट प्लांट मिला। तो इसको हम लोग बोलते हैं एफ टू जनरेशन। जब एफ वन जनरेशन को क्रॉस करते हैं तो जो जनरेशन हम लोगों को मिलती है उसको हम लोग एफ टू जनरेशन बोलते हैं। एफ टू जनरेशन का जो फिनोटिपिक रेशियो है, फिनोटिपिक मतलब अपीयरेंस, तो जो फिनोटिपिक रेशियो आता है टॉल इज टू शॉर्ट का या फिर डॉर्फ का, वो हो जाता है थ्री इज टू वन। तो हमेशा याद रख लेना, मोनोहाइब्रिड क्रॉस चाहे कोई भी हो, उसका जो फिनोटिपिक रेशियो आएगा वो थ्री इज टू वन आएगा, और इसका जो जीनोटिपिक रेशियो आता है वो आता है one is to two is to one. Genotypic मतलब जीन, उनका जेनेटिक मेकअप कैसा है, तो one is to two is to one. यहाँ पे वन है कैपिटल टी कैपिटल टी, टू है कैपिटल टी स्मॉल टी और लास्ट वाला वन है स्मॉल टी स्मॉल टी। तो ये डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्रॉस करने के लिए। अगर आपको क्रॉस आता है तो ये कुछ खास डायग्राम नहीं है इंपॉर्टेंट, पर मोनोहाइब्रिड क्रॉस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर से देख लेना। इस वाले डायग्राम में भी मोनोहाइब्रिड क्रॉस दिखाया जा रहा है। तो जब पिंक फ्लावर और वाइट फ्लावर को क्रॉस किए तो हम लोगों को पिंक फ्लावर मिल गया, क्योंकि पिंक फ्लावर जो है वो डोमिनेंट था। जब इसको सेल्फ क्रॉसिंग किए तो हम लोगों को थ्री जो है थ्री फ्लावर पिंक मिले और एक फ्लावर जो है वाइट मिला, यानी रेशियो आया थ्री इस टू वन का। तो कोई भी मोनोहाइब्रिड क्रॉस हो, हमेशा जो फिनोटिपिक यानी अपीयरेंस रेशियो जो आता है वो थ्री इस टू वन आता है। और अगर इनकी हम लोग जेनेटिक मेकअप की बात करें यानी जीनोटिपिक रेशियो की बात करें तो वो आएगा one is to two is to one का। तो कोई भी मोनोहाइब्रिड क्रॉस हो, रेशियो जो है वो यही रहता है।
सो, यहाँ पे डाई हाइब्रिड क्रॉस दिखाया जा रहा है। तो राउंड और ग्रीन सीड को हम लोगों ने क्रॉस करवाया रिंकल और येलो सीड के साथ। तो हम लोगों को जो एफ वन जनरेशन मिली उसमें राउंड और येलो सीड्स आए। एफ वन जनरेशन में सारे के सारे डोमिनेंट कैरेक्टर ही एक्सप्रेस होते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या मिला, राउंड एंड येलो, क्योंकि यही राउंड डोमिनेंट कैरेक्टर है और येलो भी डोमिनेंट कैरेक्टर है। बाद में हम लोगों ने एफ वन जनरेशन को सेल्फ क्रॉस करवाया। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे सेल्फ क्रॉस करवा रहे हैं। तो हम लोगों को अलग-अलग तरीके के कॉम्बिनेशन मिलते हैं, जैसे कि हम लोगों को राउंड और येलो सीड्स मिलते हैं, राउंड और ग्रीन सीड्स मिलते हैं और रिंकल और, अ, ग्रीन सीड्स मिलते हैं। मतलब बहुत सारे कॉम्बिनेशन मिलते हैं, सिर्फ इतने नहीं। तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन लिखा हुआ है कि किस किस टाइप के कॉम्बिनेशन मिलते हैं। तो हम लोगों को चार टाइप के मिलते हैं, राउंड और yellow seeds, round and green seeds और रिंकल एंड येलो सीड्स और ग्रीन एंड रिंकल सीड्स। तो ये सब के सब nine is to three is to three is to one के रेशियो में रहते हैं। ये तुम लोगों को याद करना है। डाई हाइब्रिड क्रॉस का जो रेशियो आता है वो आता है nine is to three is to three is to one. ये आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट जो डायग्राम है यह है sex determination in human beings का। तो यहाँ पे मेल है, जो मेल्स रहते हैं वो रहते हैं एक्स वाई और जो फीमेल्स रहती हैं वो रहती हैं एक्स एक्स। तो जब गैमेट्स बनता है तो यहाँ से आ गया एक्स, एक्स गैमेट हुआ और यहाँ से वाई निकल के आया तो वाई। तो एक स्पर्म में एक्स गैमेट है और दूसरे में वाई। उसी तरीके से जो फीमेल्स रहती हैं वो दोनों ही एक्स एक्स रहता है, तो इसलिए जो फीमेल्स का जो गैमेट्स रहता है यानी जो एग रहता है उसमें सिर्फ और सिर्फ एक टाइप के क्रोमोसोम पाए जाते हैं और वो है एक्स। बाद में ये एक्स इसके साथ कंबाइन कर गया और बन गया एक्स एक्स। ठीक है, तो ये जो बनी ये फीमेल बनी, क्योंकि एक्स एक्स जो है वो फीमेल होती है। बाद में ये वाई जब इसके साथ कंबाइन कर गया तो बन गया एक्स वाई। तो एक्स वाई जो है वो मेल्स में होता है, तो इसलिए यहाँ पे जो बेबी बना वो मेल बना। तो यहाँ पे सेक्स डिटर्मिनेशन की बात हो रही है। हमेशा याद रखना फिफ्टी परसेंट प्रोबेबिलिटी रहती है गर्ल चाइल्ड की और फिफ्टी परसेंट जो प्रोबेबिलिटी रहती है वो रहती है बॉय चाइल्ड की। तो हम लोगों ने हेरिडिटी के सारे डायग्राम कंप्लीट कर लिए। अब हम लोग आते हैं अवर इन्वायरमेंट पे। तो इस डायग्राम में फूड चेन बताया गया है। तो ये जो है ये फॉरेस्ट फूड चेन है। तो ट्रीज, ट्रीज को डियर ने खाया और डियर को टाइगर ने खा लिया, तो ये फॉरेस्ट फूड चेन है। जो सेकंड वाला है ग्रासलैंड फूड चेन है। तो एक ग्रास था उसको किसी इंसेक्ट ने खाया, फिर फ्रॉग ने खाया, फिर उसके बाद स्नेक ने खाया और स्नेक को, अ, ईगल ने खा लिया। तो ये जो है ग्रासलैंड फूड चेन। ये थर्ड वाला जो है ये है वाटर फूड चेन, या फिर इसको हम लोग बोल सकते हैं पॉन्ड फूड चेन। तो प्लांट थी, वाटर प्लांट, उसको एक्चुअली में यहाँ पे स्कॉर्पियन नहीं होना चाहिए, स्कॉर्पियन क्या करेगा वाटर में, तो उसको किसी भी इंसेक्ट्स ने खाया, ठीक है। तो मान लो किसी प्लैंकटन ने खाया, प्लैंकटन क्या होते हैं, वो इंसेक्ट्स रहते हैं। उसके बाद स्मॉल फिश ने खाया और उसके बाद ये क्या है, जो भी डक है तो उसने खा लिया, या स्वान है जो भी है उन्होंने खा लिया। तो यहाँ पे फूड चेन जो है दिखाया जा रहा है।
अब हम लोग नेक्स्ट डायग्राम देख लेते हैं। इस डायग्राम में हम लोगों को ट्रॉपिक लेवल दिखाया जा रहा है। तो सबसे नीचे यानी सबसे बेस में जो रहता है वो प्रोड्यूसर रहता है, उसके बाद प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी, फिर टर्शरी कंज्यूमर। तो बस ये यहाँ पे ट्रॉपिक लेवल को शो किया जा रहा है। ये डायग्राम है फूड वेब का। तो फूड वेब में बहुत सारे फूड चेन जो है वो इंटरकनेक्टेड रहते हैं। तो इससे क्या होता है, जो हायर ऑर्गेनिज्म रहते हैं उनके पास बहुत सारे ऑर्गेनिज्म खाने के चांसेस रहते हैं। मतलब कि वो चाहे इसको भी खा सकता है या फिर इस ऑर्गेनिज्म को भी खा सकता है या फिर इस ऑर्गेनिज्म को खा सकता है। मतलब उनके पास बहुत सारे चॉइसेस रहते हैं हायर ऑर्गेनिज्म के पास। और फूड वेब जो है वो मोर स्टेबल है कंपेयर टू फूड चेन। तो यहाँ पे फूड वेब शो किया जा रहा है। इस डायग्राम में फ्लो ऑफ एनर्जी को दिखाया जा रहा है इन इकोसिस्टम। तो सबसे पहले जो एनर्जी हम लोगों को मिलती है वो सन से मिलती है। तो सनलाइट की जो एनर्जी है वो सारे के सारे प्लांट्स एब्जॉर्ब करते हैं और उससे अपना फूड बनाते हैं by the process of photosynthesis. तो प्लांट्स जो ही हैं वही प्रोड्यूसर में आते हैं। तो प्रोड्यूसर मतलब कि plants, green plants and algae, तो ये इन्हीं को ही हम लोग प्रोड्यूसर बोलते हैं। उसके बाद हर्बीवोर्स आते हैं, फिर कार्निवोर्स और फिर टॉप कार्निवोर्स। इस डायग्राम में दिखाया जा रहा है कि जैसे जैसे हम लोग ऊपर जाते हैं तो एनर्जी जो है वो कम होती जाती है। सबसे ज़्यादा एनर्जी लोअर ट्रॉपिक लेवल में रहती है और जैसे जैसे ऊपर जाएंगे जो एनर्जी है वो कम होती जाती है। और कौन सा लॉ फॉलो होता है यहाँ पे? टेन परसेंट लॉ फॉलो होता है। ओनली टेन परसेंट एनर्जी ही एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पे जाती है। यहाँ पे नहीं होता है, यहाँ प्रोड्यूसर से शुरू होता है। एक्चुअली में प्लांट्स जो है सनलाइट का वन परसेंट एनर्जी ही एब्जॉर्ब कर पाते हैं और फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। यहाँ से शुरू होता है टेन परसेंट लॉ। प्रोड्यूसर से हर्बीवोर में सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी जाएगी, हर्बीवोर से कार्निवोर में सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी जाएगी, बाकी नाइन्टी परसेंट एनर्जी उसके लाइफ प्रोसेसेस में यूज़ हो जाएगी। मतलब हर्बीवोर नाइन्टी परसेंट एनर्जी अपने लाइफ प्रोसेसेस में यूज़ कर लेगा, ओनली टेन परसेंट एनर्जी ही नेक्स्ट टॉपिक लेवल में ट्रांसफ़र करेगा। तो ये बात हो गई इस डायग्राम की। तो इसी के साथ हम लोगों ने बायोलॉजी के सारे डायग्राम कवर कर लिए हैं, इससे बाहर कोई भी डायग्राम नहीं आने वाला है। और रही बात केमिस्ट्री और फिजिक्स, तो केमिस्ट्री और फिजिक्स में पहली बार डायग्राम नहीं होते, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। वहाँ पे डॉट स्ट्रक्चर आ सकता है, केमिस्ट्री में इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने को आ सकता है, और फिजिक्स में अगर आ गया तो सर्किट डायग्राम बनाने को आ सकता है। तो ये आप लोग जानते हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो डायग्राम्स के क्वेश्चन आते हैं वो बायोलॉजी से ही आते हैं, तो हम लोगों ने बायोलॉजी के सारे के सारे डायग्राम कवर कर लिए हैं। सो आई होप तुम लोगों को सारे के सारे डायग्राम अच्छे से समझ में आ गए होंगे। जब भी कोई भी डायग्राम बनाना तो उसको पेंसिल से बनाना और उसको अच्छे से लेबल करना, और अगर लास्ट में टाइम मिले तो कलरिंग करना। अगर कलर भी कर रहे हो तो वो सिर्फ और सिर्फ पेंसिल कलर अलाउ है, स्केच पेन्स बिल्कुल भी मत यूज़ करना। तो अगर टाइम बचे तभी कलरिंग करना, वरना आप अगर पेंसिल से भी अच्छे से डायग्राम बनाओगे और अच्छे से लेबलिंग करोगे तो आपको Full Marks मिलेंगे, कलर की कोई ज़रूरत नहीं है।
सो, इसी के साथ ही वीडियो एंड होता है। Thank you so much for watching, all the best for your science exam. और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक तो ज़रूर से करना और सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे ही कंटेंट चैनल पर डलते रहेंगे, इवन इलेवेंथ के भी। तो इलेवेंथ में भी हम लोगों का साथ छूटने वाला नहीं है। So all the best for exam, tension मत लेना, एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाएगा।